दोस्तों देखो, अगर वैसे तो देखोगे ना तो दोस्तों औरतों को पटाने के, भाभियों को पटाने के ना जाने कितने तरीके, ना जाने कितने मेथड मैंने दोस्तों आपको ना बहुत बार बताए हैं। बट दोस्तों आज ना इस दोस्तों वीडियो के अंदर मैं दोस्तों आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तों ऐसे ना तीन प्रकार के काम, जी हाँ ऐसे दोस्तों तीन प्रकार के काम जो दोस्तों अगर आप ना जैसे जैसे मैं आपको बताने वाला हूँ वैसे वैसे प्रॉपरली अगर दोस्तों उन तीन कामों को अगर दोस्तों अपने ज़िंदगी में करोगे ना तो दोस्तों मैं आपका भाई आपको दोस्तों गारंटी देता हूँ, आपको दोस्तों स्टैम्प पेपर पे थप्पा लगा के आपको दोस्तों मैं बोल सकता हूँ कि दोस्तों अगर आपने ना इन तीन कामों को अगर अपने ज़िंदगी में प्रॉपरली किया ना तो दोस्तों आपको जो भी औरत, जो भी दोस्तों भाभी आपको दोस्तों पसंद होगी ना तो दोस्तों उसको आप ना चुटकी बजाते उसको दोस्तों पटा सकते हो। क्या बोला मैंने? उसको दोस्तों मतलब चुटकी बजाते आप दोस्तों उसको पटा सकते हो। क्योंकि दोस्तों अभी जो मैं आपको बताने वाला हूँ ना दोस्तों, तो दोस्तों वही काम करके मैंने दोस्तों मेरे ज़िंदगी में ना दो तीन भाभियों को पटाया था। इसके लिए दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा दोस्तों क्वालिटी कंटेंट आपको दोस्तों कहाँ पर भी देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आपका भी फर्ज है कि दोस्तों वीडियो को पूरा देखे। तो दोस्तों बिना कुछ टाइम पास करे सीधी बात नो बकवास, चलो शुरू करते हैं आज के इस धमाकेदार वीडियो को। दोस्तों देखो, सबसे पहले जो दोस्तों फर्स्ट नंबर का जो दोस्तों काम है वो दोस्तों कौन सा काम है कि दोस्तों अगर आपको ना किसी भी दोस्तों औरत को, किसी भी दोस्तों भाभी को अगर दोस्तों आपको पटाना होगा ना तो दोस्तों सबसे पहले आप दोस्तों क्या करो कि दोस्तों उसकी दोस्तों जो दोस्तों सहेलियां होंगी ना, मतलब दोस्तों उसकी जो फ्रेंड होगी ना, मतलब दोस्तों हर औरत की ना दोस्तों दो तीन दोस्तों सहेलियां होती है, तो दोस्तों उनके सहेलियों के दिल में ना आप दोस्तों अच्छी जगह बनाओ। और दोस्तों अगर उस औरत के ना अगर दो तीन बच्चे भी होंगे तो दोस्तों उन बच्चों के दिल में भी ना अच्छी दोस्तों जगह बनाओ। अभी दोस्तों आप मुझको ऐसा बोलोगे कि अरे भाई हमको तो उस औरत को पटाना है, मतलब हमको उसके सहेलियों को बिल्कुल भी नहीं पटाना, तो तू ऐसा क्यों बता रहा है कि उसके सहेलियों के दिल में अच्छी जगह बनाओ। तो मेरे भाई देखो कि दोस्तों जो औरत होती है ना, तो दोस्तों औरत ना ज़्यादातर अपने आसपास के लोगों की बातों में जल्दी से आ जाती है। मतलब दोस्तों अगर उसके सहेली ने ना अगर उसको बताया कि मतलब यह जो बंदा है ना तो यह बंदा एकदम अच्छा है, तो दोस्तों उस औरत को भी ना दोस्तों वो बंदा अच्छा लगने लगेगा। क्योंकि दोस्तों औरतें दोस्तों ऐसी ही होती है, मतलब दोस्तों आप मानो या फिर दोस्तों ना मानो, बट दोस्तों औरतों का दिमाग ना ऐसे ही दोस्तों चलता है। तो दोस्तों आप दोस्तों क्या करो कि दोस्तों उसके सहेलियों के दिल में, उसके बच्चों के दिल में आप दोस्तों अच्छी जगह बनाओ, ताकि आपके पीठ पीछे ना उसकी सहेलियां और उसके बच्चे आपकी दोस्तों तारीफ करें कि मतलब यह जो बंदा है ना तो यह बंदा एकदम अच्छा है, मतलब यह जो बंदा है ना तो यह बंदा ऐसा है वैसा है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। क्योंकि दोस्तों जब उसकी सहेलियां और दोस्तों उसके बच्चे मतलब मतलब आपके पीठ पीछे मतलब आपकी दोस्तों तारीफ करेंगे ना, तो दोस्तों मैं आपको गारंटी देता हूँ कि दोस्तों वो औरत भी ना आपको दोस्तों पसंद करने लगेगी। अभी दोस्तों जो मैंने आपको बताया ना तो दोस्तों वो सबसे पहले प्रकार का काम है। अभी दोस्तों उसके बाद जो दोस्तों दूसरे प्रकार का काम है, तो दोस्तों दूसरे प्रकार का काम दोस्तों कौन सा है कि दोस्तों उसके साथ ना बात करते समय उसकी दोस्तों तारीफ करो, उसकी दोस्तों बाजू लेकर बोलो और दोस्तों उसको ना ज़्यादा दोस्तों हंसाने की कोशिश करो। क्या बोला मैंने? उसकी दोस्तों तारीफ करो, उसकी दोस्तों बाजू लेकर बोलो और दोस्तों उसको ना ज़्यादातर दोस्तों हंसाने की कोशिश करो। इससे दोस्तों क्या होगा कि दोस्तों देखो औरतों के सामने ना अगर दोस्तों मतलब आप अगर किसी भी औरत की तारीफ करोगे कि मतलब आप ना ऐसी हो वैसी हो एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अभी दोस्तों ज़्यादा लेक्चर देके आपका दोस्तों मैं ज़्यादा टाइम पास नहीं करूँगा, मतलब दोस्तों आपको समझ में आया होगा कि दोस्तों तारीफ करो और दोस्तों बाजू लेकर बोलो। इसका दोस्तों मतलब क्या है कि दोस्तों अगर वो औरत ना कोई ना कोई बात आपको बता रही है कि मतलब ऐसा हुआ था वैसा हुआ था एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और वो औरत ना भले उस कंडीशन में गलत भी होगी, मतलब अगर वो औरत ना भले उस दोस्तों परिस्थिति में अगर उसकी गलती भी होगी, अगर वो औरत ना उस दोस्तों सिचुएशन में अगर दोस्तों गलत भी होगी, तब भी दोस्तों आप उसकी बाजू लेकर बोलो कि हाँ हाँ आप जो बता रही हो ना मतलब वो एकदम बराबर है, आप ना अपनी जगह पर एकदम बराबर हो, आपकी जगह पर अगर मतलब कोई भी होता ना तो वह भी ऐसा ही करता, आपने ना एकदम सही किया है। दोस्तों मतलब ऐसा जब दोस्तों आप करोगे ना तो दोस्तों उस औरत को लगेगा कि देखो देखो यह बंदा कितना अच्छा है, मतलब यह बंदा ना मुझे कितना अच्छी तरीके से समझता है, मतलब ऐसा दोस्तों उसको लगेगा। और दोस्तों उसको ज़्यादातर ना दोस्तों हंसाने की कोशिश करो। इससे दोस्तों क्या होगा कि दोस्तों मतलब अगर वो औरत ना किसी ना किसी मतलब अगर दोस्तों समस्या में होगी, अगर दोस्तों उसका जो मूड है ना वो दोस्तों ख़राब भी होगा और दोस्तों तभी आपने उसको हंसाया तो दोस्तों उसको ऐसा लगेगा कि मतलब जब ना मैं इसके साथ बात करती हूँ ना तो जो मेरा मूड होता है ना तो वो मूड ना एकदम फ्रेश होता है, ऐसा दोस्तों उसको लगेगा दोस्तों। और दोस्तों आप अगर उसकी तारीफ करोगे, उसकी बाजू लेकर बोलोगे, उसके सामने दोस्तों कॉमेडी करोगे तो दोस्तों वो औरत ना दोस्तों माँ कसम लेकर आपको दोस्तों मैं बता सकता हूँ कि दोस्तों वो औरत ना आपको दोस्तों पसंद करने लगेगी। अभी दोस्तों उसके बाद जो दोस्तों तीसरे प्रकार का काम है, तो दोस्तों तीसरे प्रकार का काम कौन सा है दोस्तों कि दोस्तों आपके अंदर ना जो भी दोस्तों स्पेशलिटी होगी जो बाकी बंदों से ना आपको दोस्तों अलग बनाती है, जैसे कि दोस्तों फॉर एग्जाम्पल आपका अगर स्वभाव ना बहुत ज़्यादा अच्छा है, आपके जैसा स्वभाव ना बाकी पुरुषों का बिल्कुल भी नहीं है, तो आप अपने स्वभाव को उसको दिखाओ। या फिर दोस्तों आपके पास ना कोई ना कोई टैलेंट है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप अच्छा गाना गाते हो, आप अच्छी एक्टिंग करते हो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो आप अपना टैलेंट उसको दिखाओ। आपके पास ना बहुत ज़्यादा पैसा है तो आप अपना पैसा उसको दिखाओ। मतलब दोस्तों आपके पास ना जो भी दोस्तों चीज़ होगी, जो चीज़ ना आपको दोस्तों बाकी पुरुषों से अलग बनाती है, तो दोस्तों वो चीज़ ना उसको दोस्तों दिखाओ, ताकि दोस्तों उसको पता चले कि मतलब यह बंदा ना बाकी लोगों से कितना अलग है। क्योंकि दोस्तों जो दिखता है ना वही दोस्तों बिकता है। तो दोस्तों आपको दिखावा करना ना सीखना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों जब तक ना आप उसको ऐसा नहीं दिखाते कि देखो देखो मेरे अंदर क्या स्पेशल है और मैं बाकी पुरुषों से कितना डिफरेंट हूँ, तब तक दोस्तों वो औरत ना आपको दोस्तों भाव बिल्कुल भी नहीं देने वाली। क्योंकि दोस्तों औरतों को ना दोस्तों मतलब दोस्तों बेहतरीन पुरुष मतलब हर औरत को अपने ज़िंदगी में चाहिए होता है। तो दोस्तों इसको आप ना अपने दिमाग में फिट कर लो। तो दोस्तों I hope जो मैंने आपको बताया वो दोस्तों आपको समझ में आया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहो, हैप्पी रहो, खुद का ख्याल रखो। Love you so much all of you.